नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। PM Modi नोबेल शांति पुरस्कार के सबसे बड़े दावेदार, नोबेल प्राइज कमेटी के डिप्टी लीडर ने दिया बड़ा बयान। कहा, PM Modi सबसे भरोसेमंद ताकतवर नेता। Rahul Gandhi के बयान पर बरपा हंगामा, माफी की मांग तेज। सियासी घमासान के बीच आज संसद पहुंचे Rahul Gandhi. प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा, सांसद हूं, संसद में बोलूंगा। Modi-Adani के रिश्ते पर फिर उठाए सवाल। मनीष Sisodia पर CBI का नया केस, दिल्ली सरकार की Feedback Unit में करप्शन और विपक्षी नेताओं की जासूसी करवाने का बड़ा आरोप। CBI ने Sisodia को बताया आरोपी नंबर वन। दिल्ली शराब घोटाले में आज पेश नहीं हुई केसीआर की बेटी K kavitha, तो ED ने फिर भेजा नया समन, 20 मार्च को पूछताछ के लिए बुलाया। जमीन के बदले नौकरी मामले में CBI के सामने 25 मार्च को पेश होंगे Tejashwi Yadav, फिलहाल गिरफ्तारी से मिली बड़ी राहत। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात भारत के दम की, PM Modi की बढ़ती लोकप्रियता की। Nobel Committee के deputy leader Asle Toje ने भारत की जमकर तारीफ की है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नोबेल शांति पुरस्कार के लिए सबसे मजबूत दावेदार बताया है। Asle Toje ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से रूसी राष्ट्रपति को युद्ध के बारे में समझाया वो काबिले तारीफ है। साथ ही उन्होंने कहा कि बिना कोई धमकी दिए परमाणु युद्ध के परिणामों के बारे में पूरी दुनिया को PM Modi ने ही समझाया। हमें अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में इसी तरह के लीडर की जरूरत है। Asle Toje ने PM Modi और भारत के प्रयासों की तारीफ करते हुए जिस तरह से बयान दिए, उससे PM Modi के नोबेल शांति पुरस्कार मिलने की चर्चा तेजी से चल रही है। क्या PM Modi को नोबेल शांति पुरस्कार मिलेगा?
देखिए, मैं तो परेशान हूं इस बात को लेकर के वो 600 करोड़ रुपए ये चीन, पाकिस्तान, ये जॉर्ज सोरोस के जो दलाल हैं, उनका बजट का क्या होगा। पूरी दुनिया में ये टुकड़े टुकड़े गैंग, कांग्रेसी चट्टे बट्टे और वामपंथी पत्रकारों का जो एक कबाल है, इन लोगों ने तो प्रधानमंत्री मोदी को नॉन डेमोक्रेटिक, फासिस्ट, तानाशाह, ऑटोक्रेटिक, पता नहीं किस तरीके से पेंट करना चाह रहे हैं। आज इनकी छाती पे सांप लौट रहा होगा कि ये क्या हो गया, हमारी सारी प्लानिंग ध्वस्त हो गई। कौन व्यक्ति है ये एसल रोजे? ये जो Nobel Prize को आवंटित करने वाली, उसमें लोगों को सेलेक्ट करने वाली कमेटी, उसके डिप्टी लीडर हैं। और वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी सबसे प्रबल उम्मीदवार हैं इस साल। मतलब आप ये समझ लीजिए कि अनऑफिशियल तरीके से उन्होंने बता दिया कि इनके आसपास भी कोई नहीं है, मिल सकता है। और अगर मिल गया 2024 चुनाव का क्या होगा? ये तमाम New York times, Washington post या अल जजीरा वाले, ये एनजीओ वाले, ये rahul Gandhi जो लंदन में जाकर के अनाप शनाप बकवास करके आ रहे हैं, उनका क्या होगा? और सबसे बड़ी बात कि जो बातें ये Nobel Committee की तरफ से, Nobel Prize कमेटी की तरफ से आई है, वो ये कि प्रधानमंत्री मोदी अपने देश को तो आगे लेकर के जा ही रहे हैं, लेकिन उनकी सोच दुनिया में शांति कायम करने वाली है। जिस हिसाब से उन्होंने पुतिन से युद्ध विराम करने की जो बात कही, और तो और जिस हिसाब से हर मंच पे डिप्लोमेसी को आगे बढ़ाना और युद्ध से दूर रहने की जो बातें वो कह रहे हैं, जो वसुधैव कुटुंबकम और विश्व शांति की जो का जो प्रयास प्रधानमंत्री मोदी कर रहे हैं, दुनिया उसके आगे नतमस्तक है। और इसीलिए he is the most deserving candidate. और अगर ऐसा हो जाता है, पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का सिक्का तो जमेगा ही। ये जो हिंदुस्तान के अंदर टुकड़े टुकड़े गैंग है, उसको बहुत बड़ा झटका लगने वाला है।
बिल्कुल। अगली खबर में बात Rahul Gandhi की। Rahul Gandhi के लंदन बयान को लेकर जमकर बवाल मचा हुआ है। बीजेपी ने माफी की मांग तेज कर दी है। इन सब के बीच Rahul Gandhi आज संसद पहुंचे। माफी मांगने के सवाल का कोई सीधा जवाब भले ही Rahul Gandhi ने नहीं दिया, लेकिन मुस्कुराकर ये संदेश जरूर दे दिया कि वो झुकने वाले नहीं है। संसद में हंगामे के बाद Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और कहा कि सांसद हूं, संसद में बोलूंगा। साथ ही एक बार फिर PM Modi और अडानी पर जमकर हमला बोला। राहुल ने कहा कि डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट अडानी को क्यों दिए जा रहे, कई सवाल हैं जिनके प्रधानमंत्री ने जवाब नहीं दिए। मैं चाहता हूं कि संसद में जवाब दूं और फिर आपसे डिटेल में बात करूंगा। Rahul Gandhi ने कहा कि बीजेपी के चार नेताओं ने मुझ पर आरोप लगाए, मैं होपफुल हूं कि मुझे कल बोलने दिया जाएगा। Rahul Gandhi के प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बीजेपी ने भी तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस कर Rahul Gandhi पर एक बार फिर से झूठ बोलने का आरोप लगाया है। Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो की, पर विदेश में जिस तरह के उन्होंने बयान दिए उसका जिक्र क्यों नहीं?
सब कुछ जिक्र किया ही, क्या नहीं किया? सारी बातें तो उसने कह दी।
कि वो अडानी का मामला उठाना चाह रहे हैं। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि वो प्रधानमंत्री डरे हुए हैं, हमें पार्लियामेंट में बोलने नहीं दिया जा रहा, यही बात तो वो कह के आए थे। आपने ध्यान से अगर उनके बयान को सुना होगा तो पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये नहीं कहा कि जो बातें हमारे ऊपर लादी जा रही हैं, जो कहा जा रहा है कि हमने इंटरनेशनल इंटरवेंशन की मांग की थी, ईयू और अमेरिका से हमने मदद मांगी थी प्रधानमंत्री मोदी को हटाने के लिए, इसके ऊपर उन्होंने एक शब्द नहीं कहा। वो कह सकते थे कि हमें मिसकोट किया गया है, लेकिन ये व्यक्ति तो ठीक से बातचीत करने लायक भी नहीं है। इसका आईक्यू लेवल, इसकी जानकारी, इसका ज्ञान तो किसी छठे क्लास के स्टूडेंट से भी बदतर है। इसने शुरुआत की प्रेस कॉन्फ्रेंस की किस तरीके से? Unfortunately I am an MP, unfortunately yes, ये कांग्रेस पार्टी की बदकिस्मती है कि तुम्हारे जैसा व्यक्ति उसको लीड कर रहा है। और ये देखिए, गलती हो गई, गलती का एहसास भी नहीं। इनको हर जगह कोचिंग टीचर चाहिए, कोच करने वाला। फिर कान में फुसफुसाते हुए जयराम रमेश ने कहा कि इसको जरा सा क्लेरिफाई कर दो। और वो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि जो आपने कहा है उसका फिर लोग मजाक उड़ाएंगे, या आप कहिए कि unfortunately for you, it is not unfortunately for me, नहीं तो ये लोग मजाक उड़ाएंगे। फिर उसके बॉडी लैंग्वेज को देखिए, तरस आती है, दया आने लग गई है कांग्रेस पार्टी के ऊपर और कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता और उनके नेताओं को, और ये दलाल पत्रकारों का जत्था जो Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाने के लिए, हालांकि पैसे लेकर ये धंधा करते हैं ये लोग, लेकिन फिर भी इनके पास इतना बड़ा माने मुश्किल काम आप दिए हुए हो, और कहते हैं कि घोड़े को आप पानी तक घसीट के तो ले जा सकते हो, पानी पिला नहीं सकते। Rahul Gandhi सुधर नहीं सकते।
बिल्कुल। अब बात मनीष Sisodia की, जिनकी मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही है। मनीष Sisodia पर CBI ने नया केस दर्ज किया है। ये केस में दिल्ली सरकार की Feedback Unit के जरिए विरोधी पार्टी के नेताओं, अधिकारियों और जुडिशियरी मेंबर्स की जासूसी का आरोप है। एफआईआर में Sisodia को आरोपी नंबर वन बनाया गया है। Sisodia के अलावा vigilance secretary Sukesh Kumar Jain, CISF के retired DIG Rakesh Kumar Sinha, intelligence bureau के retired joint deputy director Pradeep Kumar Punj, CISF के retired assistant commandant Satish Khetarpal और गोपाल मोहन, जो अरविंद केजरीवाल के सलाहकार हैं, उनके खिलाफ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। एफआईआर तो दर्ज हो गई है, आगे क्या होगा?
देखिए, इसमें आगे यही होना है, केजरीवाल को जेल जाना पड़ेगा। ये बहुत बड़ा जुर्म इनके हाथों हो गया है।
इन्होंने क्या किया, ये चुनाव जीतते हैं और 2016 में आनन फानन विजिलेंस डिपार्टमेंट के नाम पे एक स्पेशल यूनिट बनाते हैं। इस यूनिट का काम क्या? जासूसी करना। और जासूसी किस तरीके से करना? लोगों की फोन टैप करना, लोगों को सुनना, लोगों के ऊपर निगरानी रखना। और एक तरह से समझ लीजिए कि जैसे आईएसआई, जैसे मोसाद, जैसे सीआईए, जैसे रॉ काम करती है, इस गुस्ताख ने दिल्ली के वीआईपीज, पॉलिटिकल अपोनेंट्स के ऊपर निगरानी रखने के लिए, उनकी जासूसी करने के लिए इसने ये यूनिट खोल दिया। आपने खबरों में जो बताया तो आपने ध्यान दिया होगा कि किस तरीके से इसमें रिटायर्ड सेना और पैरामिलिट्री के लोग इस यूनिट में डाले गए, वो भी रिटायर्ड। किस चीज के लिए? लोगों की जासूसी करने के लिए। और ये सब कुछ इलीगल तरीके से किया गया। ये यूनिट बनेगा, ये कैबिनेट की तरफ से पास नहीं हुआ, बल्कि केजरीवाल ने स्वयं इसे टेबल किया और बिना कैबिनेट के अप्रूवल के आपने इसे पास कर दिया। इस तरह की यूनिट बनाने के लिए राज्य सरकारों के लिए जरूरी है कि आप केंद्र सरकार से उसकी अनुमति लें। आपने अनुमति नहीं ली, दो गलतियां। तीसरी गलतियां, गलती, आपने पैरामिलिट्री फोर्सेस के रिटायर्ड लोगों को काम पे लगा लिया सरकारी काम में। ये किस तरीके से किया? ये तो आपके पास अधिकार ही नहीं है। कोई जॉब सरकार में अगर निकलता है उसके लिए इश्तिहार दिया देना पड़ता है, उसके लिए पूरा प्रोटोकॉल है, उसको आपने अवहेलना की। चौथा, आपने प्राइवेसी इन्वेड किया है। 700 केसेस आपने इसमें डील किए हैं। केजरीवाल को नाम बताना पड़ेगा कि किन किन जजों के घर, उनके परिवार, उनकी बेटियां, उनकी पत्नियों के ऊपर आपने स्नूपिंग की, किस किस पॉलिटिकल लीडर्स के लिए आपने जासूसी की। और तो और जो खबर आ रही है कि अपने पॉलिटिकल अपोनेंट्स को तो छोड़िए, अपनी ही पार्टी के नेताओं का इसने स्नूपिंग करवाया है, जासूसी करवाया है। सिर्फ नेताओं का ही नहीं, नेताओं की पत्नी, उनकी बेटियां कहां किससे बात कर रही है, ये सब, ये कुकर्म इस Feedback Unit के द्वारा कराया गया। एफआईआर दर्ज हुआ है। केजरीवाल का एक बहुत खासम खास दाहिना हाथ, वो भी नामजद है, मनीष Sisodia फिर से आरोपी नंबर 1 है। मतलब ये केजरीवाल की घिनौनी राजनीति में Sisodia तो गया ही गया, फंसा तो फंसा, अब इसके फंसने की बारी आ गई है,
बिल्कुल। अब बात दिल्ली शराब घोटाले की, जिसमें K kavitha की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। ED ने आज K kavitha को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट का हवाला देते हुए ED के सामने पूछताछ के लिए पेश नहीं हुई। खबर है कि K kavitha ने अपने प्रतिनिधि को छह पन्नों की जानकारी के साथ कुछ दस्तावेज ED के समक्ष भेजा था, जिसे जांच के मद्देनजर खारिज कर दिया गया और ED ने बड़ा झटका देते हुए K kavitha को पूछताछ के लिए फिर से नया समन जारी कर दिया है। अब K kavitha से ED की पूछताछ 20 मार्च को होगी। क्यों पूछताछ से बार-बार बचना चाह रही है K kavitha?
क्योंकि उनको मालूम चल गया है कि मैं जेल जाने वाली हूं, ED मुझे गिरफ्तार कर लेगी और इसलिए गिरफ्तारी के डर से ये सुप्रीम कोर्ट चली गई। सुप्रीम कोर्ट किस लिए गई? सुप्रीम कोर्ट गई कि हमें गिरफ्तार ना करे, हमें पूछताछ ना करे। भाई क्यों, क्यों नहीं किया जाए? तमाम आरोपी जो ED की कस्टडी में हैं वो आपका नाम चीख चीख के ले रहे हैं, बता रहे हैं कि आप ही मास्टरमाइंड हो, बाकी सारे लोग तो आपके आदेश के ऊपर काम कर रहे थे। लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट आप चले गए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है हम सुनवाई करेंगे 18 तारीख को। अब सुप्रीम कोर्ट का हवाला दे दिया गया कि भाई ये जो पूछताछ को लेकर के हमने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई है उसका फैसला आ जाएगा तब मैं आऊंगी, इसलिए वो आज नहीं गई। साफ है ये भागने की कोशिश कर रही है, ठीक उसी तरीके से जैसे अनिल देशमुख जब फंस गया वसूली कांड में, तब इसी तरह की बहानेबाजी, कभी हाई कोर्ट, कभी लोअर कोर्ट, कभी तबीयत खराब तो कभी कुछ, कभी सुप्रीम कोर्ट, हर दरवाजे को खटखटाता रहा। पांच महीने तक वो ED को चकमा देता रहा, लेकिन अंततोगत्वा जब ED की गिरफ्त में आया तो एक साल के करीब उसे सलाखों के पीछे रहना पड़ा। कविता मैडम का भी यही हाल होगा। वो भी जान रही है, केजरीवाल भी जान रहा है, Sisodia भी जान रहा है, और इस शराब घोटाले को अंजाम देने वाले सारे भ्रष्टाचारी ये जान रहे हैं कि सबका नंबर आएगा।
जी, आज की आखिरी खबर में बात लैंड फॉर जॉब स्कैम की। बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav 25 मार्च को CBI के सामने पेश होंगे। इसके पहले CBI ने उन्हें तीन बार पूछताछ में शामिल होने के लिए समन भेजा था, लेकिन वो पूछताछ के लिए नहीं आए। CBI की तरफ से जारी समन को दिल्ली हाईकोर्ट में तेजस्वी ने चुनौती दी थी। कोर्ट में CBI ने कहा कि Tejashwi Yadav को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, तब जाकर तेजस्वी राजी हुए पूछताछ के लिए। अब 25 मार्च को कोर्ट ने पेश होने का आदेश दिया है। Tejashwi Yadav भी पूछताछ से बचना चाह रहे हैं।
पूछताछ नहीं, गिरफ्तारी, उन्होंने तो अर्जी ही लगा दी थी कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा, माय लॉर्ड मुझे बचाएं, मेरे पिताजी को, मेरी माताजी को, मेरी बहना को तो बेल मिल गया, लेकिन हमें तो बड़ा दिक्कत लग रहा है।
भाई चार लाख में आपने खरीद लिया डेढ़ सौ करोड़ की संपत्ति। इस जादुई, इस करिश्माई चीज के बारे में तो ED पूछताछ करेगी ही, CBI पूछताछ करेगी ही। आप तो ये भी नहीं कह सकते केजरीवाल की तरह कि हम तो कट्टर ईमानदार हैं जी। भाई ये देखिए फ्रॉड दिल्ली में बैठा हुआ है, हर चीज में फंसता चला जा रहा है। ये तो नोन है कि चारा घोटाले में ये लालू यादव का पूरा परिवार जो है इसमें दुनिया के सामने एक्सपोज हो चुका है। पिताजी को सजा मिली हुई है, अब बेटा कहीं ना चला जाए तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में आज दरवाजा इन्होंने खटखटाया कि रहम फरमाया जाए। वहां CBI ने कहा कि डरो मत बच्चे, अभी गिरफ्तारी का समय नहीं आया है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि हम पूछताछ के लिए बुला रहे हैं, बीस तारीख को जो हम पूछताछ करेंगे उसमें हम आपको गिरफ्तार नहीं करेंगे, लेकिन उसके बाद फिर बुलाएंगे तब क्या होगा? गिरफ्तारी तो होगी। गलत कीजिएगा और आप कानून के सहारे कानून को, वकील को, कोर्ट को मैनिपुलेट करने की कोशिश करके आप अपने आप को बचाने की कोशिश करेंगे, ये अब पॉसिबल नहीं है। वो जमाना चला गया जब लालू यादव ने डायल करके प्रधानमंत्री गुजराल को यह कहा था कि क्या बकवास हो रहा है, मेरे खिलाफ CBI क्यों इस तरह का एक्शन ले रही है। उधर से प्रधानमंत्री जवाब दे नहीं पाते, लालू प्रसाद यादव ने फोन को पटक दिया था। ये हैसियत थी इन लोगों की कि सिस्टम को ये जूते की नोक पे रखते थे, प्रधानमंत्री को जूते की नोक पे रखते थे। समय बदल गया, यहां कुछ सुनवाई नहीं हो रही। चोरी अगर आपने की है तो सजा भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए CAPITAL TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और CAPITAL TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।